छिंदवाड़ा के कोयला अंचल क्षेत्र अंतर्गत परासिया में एक वकील की तलवार और अन्य धारदार हथियार से दिन दहाड़े हत्या कर दी गई। इस घटना में उक्त वकील की स्थल पर ही मौत हो गई। मिली जानकारी के अनुसार वकील रितेश चोरिया का प्रेम प्रसंग तीन चार सालों से क्षेत्र में रहने वाले चौरसिया परिवार की युवती के साथ चल रहा था और मृतक रितेश चोरिया ने बीते साल उक्त युवती से प्रेम विवाह रचाया था। तब से लेकर आज तक युवती के परिवार वाले मृतक से रंजिश रखते थे, जिसके चलते युवती के भाइयों ने काफी समय से ताक में रहने के बाद आज जब मृतक रितेश चोरिया मान पेट्रोल पंप पर पेट्रोल डलवाने के लिए अपनी कार से पहुंचा, उसी वक्त मौका देखकर धारदार हथियार से रितेश चोरिया की हत्या कर दी। हत्या की वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी दोनों भाइयों ने न्यूटन पुलिस चौकी पहुंचकर आत्मसमर्पण कर दिया। घटना के बाद परासिया और न्यूटन पुलिस स्थल पर पहुंची और मृत वकील की बॉडी बरामद की। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। छिंदवाड़ा से INBCN news के लिए शेखर राजपूत की रिपोर्ट।